नमस्कार दोस्तों, GK Channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, भारत में यूँ तो बहुत सारे घाट घाटी और पहाड़ी रास्ते हैं, लेकिन इनमें से कुछ ऐसे खतरनाक हैं जहां हर वक्त मौत का साया मंडराता रहता है। वाहन चालक का ध्यान जरा भी चूका तो समझो निश्चित ही चालक सहित सभी सवारी मौत के मुंह में चली जाएगी। ऐसे ही कुछ खास रास्तों के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। आप भी कहीं जा रहे हैं तो आप ये देख लें कि ये रास्ते कहीं आपके मंजिल में आ तो नहीं रहे हैं। यदि आ रहे हैं तो आप खास इंतजाम के साथ ही जाएं। कहते हैं कि जानकारी ही बचाव होती है, लेकिन यदि आप रोमांच और साहसिक यात्रा के शौकीन हैं तो ये रास्ते आपके लिए सबसे अच्छे साबित होंगे। लेकिन यदि आप डरते हैं तो इन रास्तों पर से सही सलामत गुजर जाने के बाद आपको ज़िंदगी भर इसी के सपने आते रहेंगे। आइए जानते हैं इन रास्तों के बारे में। लेकिन दोस्तों, इन रास्तों के बारे में जानने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ चैनल में दिए गए बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे चैनल से जुड़े नए नए वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो सकें। नंबर एक है पतरातू घाटी के खतरनाक रास्ते। दोस्तों, भारतीय राजखंड में यूं तो पहाड़ी पर बहुत सारे घुमावदार रास्ते मिल जाया करते हैं, लेकिन रामगढ़ से रांची के बीच पैंतीस किलोमीटर लंबी पतरातू घाटी का एक घुमावदार मोड़ जानलेवा है। हरे भरे पेड़ों से घिरे इस घाटी के नीचे उतरते हुए दो दर्जन से ज़्यादा खतरनाक घुमावदार मोड़ आते हैं। इस घाटी के रास्ते में हरियाली के लिए लगाए गए उनतालीस हज़ार पेड़ हैं। इस घुमावदार रास्ते के एक किनारे पर हरे भरे वृक्ष और दूसरे किनारे पर गहरी खाई है। इसी वजह से यहाँ बहुत ही सुरक्षित ड्राइविंग करनी पड़ती है। यहाँ एक भी चूक भारी पड़ सकती है। यह रोड पिठोरिया होते हुए पतरातू डैम साइड तक जाती है। घाटी के रास्ते में बरसाती नदियां और कुछ मौसमी झरने देखने को मिलते हैं। बरसात में पूरी घाटी हरियाली की चादर में लिपटी रहती है। नंबर दो है गंगटोक नाथुला रोड। दोस्तों, नाथुला दर्रा भारत के सिक्किम में डोंगेकिया श्रेणी में स्थित है। यह दर्रा हिमालय के अंतर्गत पड़ता है। नाथुला दर्रा भारत के सिक्किम राज्य और दक्षिण तिब्बत में चुम्बी घाटी को जोड़ता है। ये चौदह हज़ार दो सौ फीट की ऊंचाई पर है। इसी रास्ते से होकर कैलाश मानसरोवर जाया जाता है। हाल ही में चीन ने इसका रास्ता खोल दिया है। यह दर्रा गंगटोक के पूर्व की ओर चौवन किलोमीटर दूरी पर स्थित है। गंगटोक से नाथुला दर्रा तक जो रोड जाती है वह विश्व की सबसे खतरनाक रोड में से एक है। नंबर तीन है मसूरी रोड। दोस्तों, देहरादून से मसूरी तक का रास्ता ऊंची पहाड़ियों से होकर गुजरता है। लगभग तीन सौ तैंतीस किलोमीटर का यह रास्ता हरे भरे वृक्षों से लदा हुआ है। रोमांच की चाह रखने वालों के लिए ये बहुत ही शानदार सफ़र है। यदि आप पुणे के पहाड़ियों से होकर मसूरी पहुंचते हैं तो, तो आप रास्ते के रोमांच को ज़िंदगी भर याद रखेंगे। नंबर चार है रोहतांग पास। दोस्तों, himachal pradesh में स्थित रोहतांग पास बहुत ही खतरनाक रोड है। यहाँ पर किसी भी प्रकार के वाहन चलाना आसान नहीं है। यहाँ आए दिन घटनाएं होती रहती हैं। पहले रोहतांग को भृगुतुंग कहा जाता था। मनाली से रोहतांग पास जाना बहुत ही खतरों और रोमांच से भरा हुआ है। यह रोहतांग दर्रा उत्तर में मनाली, दक्षिण में कुल्लू शहर से इक्यावन किलोमीटर दूरी पर स्थित मनाली लेह के मार्ग पर पड़ता है। यहाँ पूरे वर्ष बर्फ की चादर बिछी रहती है। यह सड़क मई से नवंबर तक आमतौर पर खुली रहती है। रोहतांग दर्रा और सोलांग वैली देखने के लिए कई साहसी पर्यटक रोहतांग पास की यात्रा करते हैं। रोहतांग का सफ़र बहुत ही सुहाना और रोमांचकारी है। हालांकि यहाँ के खतरनाक मोड़ और घाटियाँ दिल दहला देने वाली होती हैं। रोहतांग दर्रा समुद्री तल से चार हज़ार एक सौ ग्यारह किलोमीटर ऊंचाई पर स्थित है। यह हिमालय का एक प्रमुख दर्रा है। नंबर पाँच है किलाड़ किश्तवाड़ रोड। दोस्तों, भारतीय राज्य जम्मू और कश्मीर में स्थित किलाड़ से किश्तवाड़ के बीच की सड़क दुनिया की सबसे खतरनाक सड़कों में से एक है। यहाँ कार से जाने का मतलब सीधे सीधे आत्महत्या करने जैसा है। हिमाचल और जम्मू एवं कश्मीर में स्थित पांगी घाटी में स्थित है यह घाटी मार्ग। जम्मू क्षेत्र से कश्मीर जाने के लिए तीन रास्ते हैं। पहला जम्मू श्रीनगर हाईवे, दूसरा मुगल रोड और तीसरा है किश्तवाड़ अनंतमार्ग रोड। बटोट से डोडा किश्तवाड़ एक सौ दस किलोमीटर दूर है। पुल डोडा से किश्तवाड़ लगभग पचपन किलोमीटर है। श्रीनगर के रास्ते में सिथिन टॉप दर्रा पड़ता है जो लगभग तीन हज़ार आठ सौ मीटर ऊंचा है। बाइक से इसका सफ़र भी मौत के मुंह में जाने जैसा है। इसके अलावा उदयपुर पांगी किश्तवाड़ सड़क मार्ग भी बेहद खतरनाक है। यहाँ वही व्यक्ति जाए जो खतरों का खिलाड़ी हो। नंबर छः है तिरुपति मंदिर रोड। दोस्तों, तिरुपति स्थित आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में है। यहाँ समुद्र तल से तीन हज़ार दो सौ फीट ऊंचाई पर स्थित है तिरुपति माला की पहाड़ियाँ पर बना वेंकटेश्वर मंदिर दुनिया भर में प्रसिद्ध है। यहाँ तक पहुँचने के लिए पहाड़ियों के चारों ओर घूमती हुई कई घुमावदार और खतरनाक सड़कों से होकर गुजरना पड़ता है, तब जाकर भगवान के दर्शन प्राप्त होते हैं। लेकिन यदि आप जरा सा भी ध्यान चूके तो सीधे भगवान के पास पहुंच जाएंगे। यहाँ दुर्घटनाओं का खतरा हरदम बना रहता है। नंबर सात है मुन्नार रोड। मुन्नार को कोच्चि से जोड़ने वाला दर्रा मुन्नार रोड जो लगभग एक सौ तीस किलोमीटर का है, समुद्र तल से सत्रह सौ मीटर ऊंचाई पर स्थित मुन्नार केरला का एक हिल स्टेशन है। यहाँ रास्ता घुमावदार, सकरा और कई जगहों से खड़ा है। नीचे खाई नजर आती है जहाँ शाम ढलते ही अंधेरा और धुंध छाने लगता है। अगर आपके वाहन में फॉग लाइट नहीं है तो आप इस सड़क पर नहीं चल पाओगे। नंबर आठ है Mount Abu road. Mount Abu Rajasthan का एकमात्र पहाड़ी नगर है। समुद्र तल से यह बारह सौ बीस मीटर ऊंचाई पर स्थित है।
यह पहाड़ अरावली पहाड़ियों की श्रृंखला का सर्वोच्च शिखर है। यहाँ जैन और हिंदू धर्म के प्रमुख तीर्थ स्थान हैं। माउंट आबू तक पहुँचने के लिए अट्ठाईस किलोमीटर के दर्रे से जाना पड़ता है, जो अबू रोड से शुरू होता है। यह सड़क कुछ जगहों से बहुत खतरनाक हो जाती है, जहां से एक बार में एक ही वाहन गुजर सकता है। ऐसे में बहुत सावधानी रखना पड़ता है। सावधानी हटी दुर्घटना घटी। नीचे खाई में गिरने के मौके बहुत होते हैं। नंबर नौ है खरदोंगला दर्रा। हिमालय का एक प्रमुख दर्रा खरदोंगला दर्रा है। यह हिमालय का एक प्रमुख दर्रा खरदोंगला दर्रा है। यहाँ की सड़क को दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित सड़क माना जाता है। यह समुद्र तल से पाँच हज़ार तीन सौ उनसठ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। ये भारतीय राज्य जम्मू और कश्मीर के लद्दाख क्षेत्र में पड़ता है। यहाँ की जलवायु काफ़ी ठंडी होती है और ऊंचाई पर स्थित होने के कारण यहाँ ऑक्सीजन की कमी होती है। खरदोंगला दर्रा के संकीर्ण सड़कों के एक किनारे विशालकाय पहाड़ है, जिसके दूसरी तरफ गहरी खाई है। इस सड़क पर सफ़र करने से पहले एक बार ज़रूर सोच लें और अपने वाहन को ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि अक्सर यहाँ बर्फ़ जमी रहती है, जिससे वाहन चालकों की गाड़ी फिसलती रहती है। नंबर दस है चेंगला दर्रा। एक सौ चौंतीस किलोमीटर लंबी इस सड़क को दुनिया की तीसरी सबसे ऊंचाई पर स्थित सड़क का दर्जा प्राप्त है। यह दर्रा लद्दाख में स्थित है, जो कि समुद्र तल से पाँच हज़ार तीन सौ साठ मीटर ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ की जलवायु काफ़ी ठंडी होती है और ऊंचाई पर स्थित होने के कारण यहाँ ऑक्सीजन की कमी होती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा इसके बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ इसे लाइक भी कीजिए, जिससे कि हमारा प्रोत्साहन बढ़ सके और हम आपके लिए और भी अच्छे नए नए वीडियो ला सकें। दोस्तों हमारे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।